हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल यूटीएम में। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि pet 2022 से कौन-कौन सी भर्तियां आने वाली हैं जो कि बड़ी भर्तियां हैं और कितने एक्सपेक्टेड वैकेंसीज हैं जो कि देखने को मिल सकती हैं। और साथ ही साथ हम इस वीडियो में अन्य कई पॉइंट्स पर बात करेंगे, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पहला पॉइंट है जिस पर हम बात करने वाले हैं कि pet 2022 से आने वाली बड़ी वैकेंसीज। दूसरा पॉइंट है कि कितने नंबर ऑफ वैकेंसीज जो हैं आपको देखने के लिए मिल सकती हैं। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि क्या इस बार एक समान Cutoff रहेगी या अलग-अलग Cutoff देखने को मिलेगी पहले की तरह, और क्या रह सकता है मेन एग्जाम के लिए safe score, कैसे आता है Score कार्ड या पेट्स का सर्टिफिकेट, इसके बारे में हम बात बात करेंगे, और Cutoff को कौन-कौन से कारण हैं जो कि प्रभावित करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। लेकिन दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया अभी सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आने वाली लेटेस्ट अपडेट की जानकारी आपको समय पर मिलती रहे। तो दोस्तों, सबसे पहले हम बात करेंगे कि pet 2022 से आने वाली बड़ी वैकेंसीज कौन-कौन सी हैं। तो पहली जो सबसे बड़ी वैकेंसी जो है pet 2022 से वो आने वाली है वो है लेखपाल की वैकेंसी। उसके बाद में नेक्स्ट है वीडियो की वैकेंसी, और जो है जूनियर असिस्टेंट या कनिष्ठ सहायक की वैकेंसी वो भी हमें pet 2022 से देखने को मिल सकती है। एक जो वैकेंसी है करीब 1200 प्लस पोस्ट के लिए आई हुई है और कुछ पद इसके जो हैं बचा कर रखे हुए हैं आयोग ने, वो जूनियर असिस्टेंट के, जो कि pet 2022 से देखने को मिल सकते हैं। हम आगे बात करेंगे कितने पद हो सकते हैं। और साथ ही साथ यहाँ पर लोअर पीसीएस के पद भी इस बार देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पर अगर हम बात करें कि एक्सपेक्टेड नंबर ऑफ वैकेंसीज कितनी है, तो यहाँ पर लेखपाल के जो पद हैं वो 4000 प्लस पद आपको देखने को मिल सकते हैं। और कुछ दिन पहले ये खबर भी आई थी कि करीब 4400 प्लस पदों के लिए लेखपाल की जो है वो तैयारियाँ सरकार की तरफ से कर ली गई हैं और जो करंटली 8000 वैकेंसी चल रही हैं उनको पूरा करने के बाद में ये pet 2022 से आपको लेखपाल के 4400 प्लस कुछ पदों के लिए नोटिफिकेशन देखने को मिल सकता है। उसके बाद हम बात करें वीडियो की, तो वीडियो के आपके जो ग्राम विकास अधिकारी के हैं वो 3000 प्लस पद आपको देखने के लिए मिल सकते हैं। उसके बाद में अगर हम बात करें जूनियर असिस्टेंट की, तो जूनियर असिस्टेंट के यहाँ पर जो है 2500 प्लस पद आपको देखने के लिए मिल सकते हैं। और अगर बात करें लोअर पीसीएस की, तो लोअर पीसीएस के भी आपको 700 से ऊपर पद आपको देखने के लिए मिल सकते हैं pet 2022 से। अब नेक्स्ट अगर बात करें कि क्या इस बार एक समान Cutoff रहेगी या अलग-अलग Cutoff रहेगी, तो हम आपको बता दें कि ऐसा अभी कोई नोटिफिकेशन नहीं है ऑफिशियल रूप से कि इस बार जो है एक समान Cutoff रहने की बात करी गई हो। लेकिन अगर मेरे अकॉर्डिंग देखा जाए तो जो अलग-अलग Cutoff डिसाइड की जाती है आयोग की तरफ से हर एक एग्जाम से पहले, वो एक सही सिस्टम नहीं है, क्योंकि इस सिस्टम के तहत जो है वो टॉपर्स कैंडिडेट को हर एक एग्जाम देने का मौका मिल जाता है। लेकिन अगर किसी के थोड़े से भी कम मार्क्स रह जाते हैं तो वो कोई भी एग्जाम में नहीं बैठ पाता है और उसका एक पूरा साल ख़राब चला जाता है। जबकि pet जो है वो एक एलिजिबिलिटी टेस्ट है, तो इसके अकॉर्डिंग जो एक समान Cutoff डिसाइड होनी चाहिए, उसी के अकॉर्डिंग सभी स्टूडेंट्स को जो है उससे ऊपर मार्क्स गेन करने वालों को मेन एग्जाम में बैठने का मौका मिलना चाहिए, जिससे कि यहाँ पर एक जो है वो ट्रांसपेरेंसी बन जाएगी कि कौन-कौन से स्टूडेंट्स जो हैं वो मेंस के लिए अप्लाई करें और कौन-कौन से नहीं करें, क्योंकि उम्मीद के अकॉर्डिंग जो है मेंस एग्जाम के लिए अप्लाई करते हैं और जो है फीस तो कोई नहीं रखी गई है, लेकिन जो बैंक चार्ज होता है 25 रुपये करीब उसको कटाते हैं, जो कि किसी किसी कैंडिडेट्स के लिए बहुत ज़्यादा हो जाता है। तो यहाँ पर अभी आयोग की तरफ से कोई बात नहीं की गई एक समान Cutoff की, लेकिन हो सकता है कि भविष्य में आयोग इस पर विचार करे।
नेक्स्ट अगर बात करेंगे क्या रह सकती है संभावित Cutoff या safe score, तो उससे पहले हम कुछ बातों को समझना चाहेंगे कि यहाँ पर ये यूपी pet में जो कुल आवेदन हुए थे वो हुए थे सैंतीस पॉइंट अट्ठावन लाख, जिसमें जो स्टूडेंट्स प्रेजेंट रहे थे उनकी संख्या थी पच्चीस लाख ग्यारह हज़ार नौ सौ अड़सठ, यानी कि करीब सड़सठ फीसदी स्टूडेंट्स जो है उन्होंने परीक्षा को दिया था। और एबसेंट रहे हैं वो हैं बारह लाख छियालीस हज़ार दो सौ इकतालीस के करीब, यानी कि करीब तैंतीस फीसदी स्टूडेंट्स जो हैं उन्होंने पेपर को छोड़ दिया है। इसके बाद में अगर इससे कंपेरिजन की जाए यूपी pet 2021 से, तो यूपी pet में जो कुल आवेदन आए थे वो आए थे अप्रॉक्स बीस लाख, और जिसमें कि टोटल अटेंडेंस रही थी पिचासी परसेंट, यानी कि अप्रॉक्स सत्तर लाख लोगों ने एग्जाम को दिया था। तो यहाँ पर जो है वो pet 2022 से 2021 में कुछ ज़्यादा डिफरेंट नहीं है, क्योंकि जो सीरियस कैंडिडेट्स होते हैं वो लगभग सेम ही होंगे दोनों एग्जाम्स में। तो इसके अकॉर्डिंग हम आपको Cutoff के बारे में बताएंगे, लेकिन उससे पहले हम आपको एक चीज़ बताना चाहेंगे कि कैसे आता है स्कोर कार्ड या pet सर्टिफिकेट। तो यहाँ पर जो स्कोर कार्ड है आपका, उसमें स्कोर जो होता है आपका वो तीन सेक्शन में डिवाइड होता है। जैसे कि पहला इसमें सेक्शन होता है वो अभ्यर्थी का वास्तविक स्कोर होता है, और दूसरा जो होता है वो अभ्यर्थी का नॉर्मलाइज स्कोर होता है, और तीसरा जो होता है वो परसेंटाइल स्कोर होता है। तो वास्तविक स्कोर यहाँ पर वो होता है जो आपकी फाइनल आंसर के अकॉर्डिंग मार्क्स बनेंगे, यानी कि जो आपने मार्क्स गेन किए हैं। और नॉर्मलाइज स्कोर वो स्कोर होता है जैसे कि आपका किसी टफ शिफ्ट में एग्जाम हुआ है तो आपको जो है वो नॉर्मलाइज करके मार्क्स कुछ इंक्रीज हो सकते हैं, और आपका कोई ईजी शिफ्ट में एग्जाम हुआ है तो आपके मार्क्स डिक्रीज हो सकते हैं। तो यहाँ पर जो टफ शिफ्ट और ईजी शिफ्ट को देखते हुए नॉर्मलाइजेशन में मार्क्स आपके इंक्रीज या डिक्रीज हो सकते हैं एब्सोल्यूट स्कोर से। उसके बाद में देखा जाए परसेंटाइल स्कोर, तो यहाँ पर जो होता है वो आपका परसेंटाइल होता है। यहाँ पर परसेंटाइल और परसेंट में डिफरेंस समझना। परसेंट जो होता है वो आपका हंड्रेड में से निकाला जाता है, लेकिन जो परसेंटाइल होता है, जैसे कि अगर किसी स्टूडेंट्स ने, टॉपर स्टूडेंट कोई है, उसने 90 मार्क्स गेन किए हैं तो 90 मार्क्स पर ही उसका 100 परसेंटाइल माना जाएगा, और उसी के अकॉर्डिंग जो नीचे के स्टूडेंट्स होंगे उनका जो है परसेंटाइल डिसाइड किया जाएगा। तो फाइनली अब हम बात करेंगे कि क्या रह सकता है मेंस एग्जाम के लिए Cutoff या safe score. तो यहाँ पर हम सभी वैकेंसीज़ के बारे में समझ ही चुके हैं कि लेखपाल, वीडियो, जूनियर असिस्टेंट और लोअर पीसीएस में कितनी कितनी वैकेंसीज रहने वाली हैं। तो यहाँ पर जो लेखपाल के लिए जो safe score रहने वाला है आपका, वो रहने वाला है पैंसठ से सड़सठ के बीच। हम यहाँ पर safe score के बारे में बता रहे हैं, अगर आपके मार्क्स इतने की रेंज में बन रहे हैं तो आप लेखपाल का एग्जाम देने के लिए सेफ हैं। अब यहाँ पर कुछ स्टूडेंट्स कमेंट करेंगे कि जो पहले आठ हज़ार प्लस वैकेंसीज थी, पहले जो Cutoff था वो सिक्सटी टू था, लेकिन इस बार जो है चार हज़ार प्लस वैकेंसीज रहने वाली हैं, तो जो Cutoff है वो पैंसठ से सड़सठ के बीच कैसे जाएगा, यानी कि वो कहेंगे Cutoff बहुत हाई जाने वाला है इस बार। तो हम आपको बता दें कि पहले जो पेपर का लेवल था वो बहुत आसान था pet का, और इस बार जो pet का लेवल है वो बहुत थोड़ा सा बढ़ा दिया गया है पिछले की अपेक्षा। तो यहाँ पर अगर आठ हज़ार वैकेंसीज के लिए सिक्सटी टू Cutoff थी देखा जाए तो अगर इस पेपर के अकॉर्डिंग अगर आठ हज़ार वैकेंसी निकाली जाती है, जो Cutoff था वो कहीं ना कहीं डाउन होता, क्योंकि इस बार जो कैंडिडेट्स के मार्क्स हैं वो कहीं ना कहीं डाउन हुए हैं। तो अगर इस बार जो आठ हज़ार वैकेंसीज अगर आपको देखने के लिए मिल जाएँ तो सिक्सटी टू ना रह के कहीं ना कहीं फिफ्टी सिक्स से फिफ्टी सेवन पर ही रह जाएगी Cutoff. तो यहाँ पर जो चार हज़ार जो वैकेंसीज हैं, चार हज़ार प्लस वैकेंसीज हैं, तो उनके लिए जो है वो Cutoff करीब आपका इतना ही रहने वाला है, या आप safe score बोल सकते हैं।
तो दोस्तों यहाँ पर जो Cutoff को डाउन रहने की कई पॉसिबिलिटीज़ हैं जिनको हम लास्ट में आपके साथ डिस्कस करेंगे, लेकिन आपको एक बात ये भी ध्यान में रखनी है, क्योंकि पिछली बार भी पंद्रह गुना बोले थे लेकिन जो है करीब तीस गुना कैंडिडेट को शॉर्टलिस्ट किया गया था। एक पॉसिबिलिटी ये भी है कि आयोग चार हज़ार वैकेंसी होने के बावजूद भी यहाँ पर दो से ढाई लाख बच्चों को शॉर्टलिस्ट कर ले, क्योंकि जिनका एग्जाम जो है वो कंडक्ट कराना एक दिन में जो है पॉसिबल हो अच्छी तरीके से। और अगर और अगर नेक्स्ट बात करें वीडियो की, तो वीडियो में आपका safe score है वो पैंसठ से सड़सठ प्लस जिनके भी बन रहे हैं वो अपने आप को सेफ समझें। जूनियर असिस्टेंट की जो Cutoff है हम थोड़ा सा उसको बढ़ाकर लेके चले हैं, क्योंकि यहाँ पर जो वैकेंसीज हैं वो कम देखने को मिल सकती हैं। तो यहाँ पर जो है सिक्सटी एट से सेवेंटी के मार्क्स के बीच जिनके बनने हैं वो अपने आप को जूनियर असिस्टेंट के लिए भी सेफ समझ सकते हैं। और लोअर पीसेस में जिनके भी मार्क्स अठहत्तर प्लस हैं वो अपने आप को जो है वो मेंस के लिए सेफ महसूस कर सकते हैं। नेक्स्ट अगर बात करेंगे Cutoff को प्रभावित करने वाले कारण, तो यहाँ पर जो नॉर्मलाइजेशन है वो सबसे बड़ा कारण है जो Cutoff को प्रभावित करेगा, क्योंकि जो कैंडिडेट्स के एवरेज मार्क्स हैं मार्क्स हैं वो बहत्तर से अठहत्तर की रेंज में बनने हैं। तो यहाँ पर हो सकता है कि जिनके जो मार्क्स हाई आ रहे हैं उनके भी एक दो नंबर डिक्रीज हो जाए, और जो है और जिनकी शिफ्ट टफ थी उनके जो है दो से तीन मार्क्स इंक्रीज भी हो सकते हैं। यहाँ पर जो है वो नॉर्मलाइजेशन है वो एक बड़ा रोल प्ले करने वाला है, दो से तीन मार्क्स, क्योंकि उसमें इंक्रीज या डिक्रीज भी हो सकते हैं। दोस्तों दूसरा सबसे बड़ा कारण यहाँ पर है कि जैसा कि आप सभी जानते हैं कि pet 2021 से जितने भी वैकेंसीज वगैरह निकली हैं वो अभी तक कोई भी क्लियर नहीं हो पाई है। सबसे बड़ी वैकेंसी जिसको बोल सकते हैं pet 2021 से वो थी लेखपाल की आठ हज़ार पचासी पोस्ट के लिए। तो लगभग वही कैंडिडेट जो कि pet 2021 में फॉर्म फिल किए थे उन्होंने pet 2022 में भी फॉर्म फिल किया है। और यहाँ पर जैसे कि देखा जाए कि लेखपाल की जो pet 2022 से भी वैकेंसी आएगी, तो अगर pet 2021 वाली वैकेंसी क्लियर हो जाती है आठ हज़ार पचासी पोस्ट के लिए तो उन बच्चों को ज्वाइनिंग मिल जाती है। तो ऐसे बच्चे जो है pet 2022 में भी अच्छे अच्छे मार्क्स ला रहे होंगे, तो वो pet 2021 वाली भर्ती में अगर वो ज्वाइन कर लेंगे तो हो सकता है अगर जो है, तो इस केस में अगर आठ हज़ार पचासी पोस्ट वाली वैकेंसी में जो भी कैंडिडेट ज्वाइन कर लेंगे वो जो न्यू वैकेंसी आने वाली है चार हज़ार प्लस पोस्ट के लिए उसमें मेंस के लिए अप्लाई नहीं करेंगे और उनके अच्छे अच्छे मार्क्स बन रहे होंगे pet 2022 में। तो यहाँ पर जो है Cutoff थोड़ा सा लो देखने को मिल सकती है। तो ये कारण भी है एक जो Cutoff को प्रभावित करेगा। तो दोस्तों इतना ही था आज के वीडियो में। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों में शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, जिससे कि लेटेस्ट अपडेट की जानकारी आपको समय पर मिलती रहे। Thanks for watching.